नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड सरकार आयुष्मान से वंचितों को 15 लाख तक का इलाज कराएगी। राज्य का कोई भी गरीब इलाज से वंचित न रहे, इसके लिए सरकार नई योजना शुरू कर रही है। इस योजना के तहत आयुष्मान कार्ड से वंचित वैसे सभी व्यक्ति जिनका राशन कार्ड होगा, उन्हें 15 लाख रुपए तक की इलाज की सुविधा मिलेगी। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने मंगलवार को स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा और परिवार कल्याण विभाग की समीक्षा के दौरान इस योजना को शुरू करने के लिए प्रक्रिया जल्द पूरी करने का निर्देश दिया है। सीएम ने कहा है कि राज्य के स्वास्थ्य उपकेंद्रों को आयुष्मान आरोग्य मंदिर का स्वरूप दिया जा रहा है। अब तक जिन पंचायतों में आयुष्मान आरोग्य मंदिर नहीं खुले हैं, वहां इसे जल्द शुरू कराने के लिए कहा है। इसमें उन पंचायतों को प्राथमिकता दे जो दुरुस्त गांवों में है। सीएम ने कहा है कि अस्पतालों में एक ही भवन में ओपीडी और चिकित्सा जांच की सुविधा हो, डायलिसिस यूनिट की संख्या में बढ़ोतरी की जाए, साथ ही अस्पतालों के भवन दुरुस्त हो। रांची सदर अस्पताल में एमआरआई मशीन की उपलब्धता सुनिश्चित की जाए। सीएम ने स्वास्थ्य व्यवस्था को बेहतर बनाने को मेडिकल कॉलेजों की संख्या बढ़ाने पर भी जोर दिया है। झारखंड सरकार रसोई गैस पर देगी सब्सिडी। चंपई सोरेन सरकार अब राज्य में रसोई गैस सब्सिडी योजना की शुरुआत करेगी। सीएम चंपई सोरेन ने अधिकारियों को प्रस्तावित योजना के लाभुकों के चयन का मानक जल्द तय करने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री मंगलवार को मंत्रालय में खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग द्वारा संचालित कल्याणकारी योजनाओं की समीक्षा कर रहे थे। रसोई गैस सब्सिडी योजना को लेकर मुख्यमंत्री ने कहा है कि यह अति महत्वपूर्ण योजना है, जिसका मकसद गरीब और वंचित परिवारों को किफ़ायती दर पर गैस सिलेंडर देना है, ताकि वे इसका नियमित इस्तेमाल कर सके। मुख्यमंत्री ने विभागीय अधिकारियों को राज्य खाद्य सुरक्षा योजना का दायरा बढ़ाने का भी निर्देश दिया है। इसके लिए उन्होंने हरा राशन कार्ड जारी करने के निर्धारित लक्ष्य को बढ़ाने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि सोना सौरम धोती साड़ी वितरण योजना के तहत दी जाने वाली धोती, लुंगी और साड़ी की क्वालिटी अच्छी हो, लाभुकों को धोती, लुंगी और साड़ी पैकेट में दी जाए। इसी तरह उन्होंने दाल भात केंद्र को सुदृढ़ बनाने, इसे साफ, स्वच्छ और सुंदर रखने के लिए समुचित कदम उठाने की जरूरत पर जोर दिया है। शिक्षक भर्ती में एक ही सेंटर से 500 के पास करने पर परीक्षार्थियों में आक्रोश। झारखंड में स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा में एक ही परीक्षा सेंटर से ज़्यादा छात्र और छात्राओं के उत्तीर्ण होने और टॉपर निकलने का मामला अब तूल पकड़ने लगा है। एक ही सेंटर से 500 पास सबसे ज़्यादा टॉपर के बाद झारखंड राज्य के नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने सरकार पर निशाना साधा है।
उन्होंने लिखा है कि यह संयोग है या प्रयोग, नीट पर जवाब मांगने वाले राज्य सरकार इस मुद्दे पर चुप साधे हुए है और खुलेआम खेल चल रहा है। Jharkhand सरकार इस मामले पर संज्ञान लेकर जांच सुनिश्चित करे। उन्होंने पोस्ट किया है कि यह सभी जानते हैं कि पेपर लीक करने वाले गैंग का Jharkhand सेंटर बन रहा है। अगर सरकार ने अपनी कार्यशैली में बदलाव नहीं लाया तो स्थिति बद से बदतर हो जाएगी। जांच को लेकर पीजीटी अभ्यर्थी भी धरना दे रहे हैं। बता दें, पाँच परीक्षा केंद्र से ही पीजीटी के आधे अभ्यर्थियों के सफल होने के मामले की उच्च स्तरीय जांच की मांग अभ्यर्थियों ने की है। राज्य सरकार से जांच की मांग को लेकर अभ्यर्थी राजभवन के समक्ष धरना भी दे रहे हैं। Jharkhand में कमजोर मानसून के कारण गर्मी बढ़ने के आसार। राजधानी में मानसून के विलंब होने पर तापमान फिर बढ़ने लगा है। दिन और रात दोनों का तापमान बढ़ रहा है। रांची का अधिकतम तापमान मंगलवार को पैंतीस पॉइंट छः और न्यूनतम तापमान 26 डिग्री दर्ज किया गया। अधिकतम तापमान सामान्य से चार डिग्री और न्यूनतम तापमान सामान्य से दो डिग्री अधिक है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी में बुधवार को भी बादल छाए रहेंगे और कहीं-कहीं बारिश होने का पूर्वानुमान है। इस दौरान तेज हवा के साथ कहीं-कहीं वज्रपात होने का भी ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। चंपई सरकार में कल्पना सोरेन को मिल सकती है बड़ी जिम्मेदारी। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के कैबिनेट के विस्तार का खाका लगभग तय हो गया है और तैयारियों के अनुसार कांग्रेस कोटे से एक मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी को एंट्री तो मिल ही रही है। झामुमो के स्टार प्रचारक कल्पना सोरेन को भी कैबिनेट में शामिल किया जा सकता है। कल्पना को मंत्रालय में शामिल करने के सवाल पर झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष एवं Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सहमति मिल गई है। मंगलवार को कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर अचानक पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलने पहुंचे और उन्होंने जेल में जाकर करीब एक घंटे तक गठबंधन दलों की रणनीति पर विचार विमर्श किए हैं। यह मुलाकात गोपनीय रखी गई थी और गुलाम अहमद मीर जब लौटने को हुए तो कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को इसकी जानकारी दी गई। Jharkhand की जेलों में काम करने वाले बंदियों की बढ़ेगी मजदूरी। राज्य की जेलों में काम करने वाले सश्रम कारावास के बंदियों की मजदूरी की राशि बढ़ेगी। इसके लिए कारा महानिरीक्षक सुदर्शन प्रसाद मंडल ने गृह सचिव से पत्राचार किया है। उन्होंने श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग की 11 मार्च 2024 की सूचना का भी हवाला दिया है, जिसमें न्यूनतम मजदूरी दर निर्धारित की गई है। इस अधिसूचना के अनुसार अकुशल के लिए चार सौ पाँच रुपये, धर्म कुशल के लिए चार सौ पच्चीस रुपये व कुशल के लिए पाँच सौ साठ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से मजदूरी निर्धारित है। वर्तमान में राज्य की जेलों में गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के 10 जून 2015 की सूचना के अनुसार मजदूरी दी जा रही है। इसके तहत ही अकुशल के लिए इक्यानवे रुपये, धर्म कुशल के लिए एक सौ तेरह व कुशल के लिए एक सौ चौवालीस रुपये प्रतिबंदी प्रतिदिन भुगतान हो रहा है।
सीएम चंपई ने उठाई आदिवासी रेजिमेंट बनाने की मांग। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने Jat regiment, Bihar regiment, Punjab regiment, Sikh regiment और मद्रास रेजिमेंट की तर्ज पर भारतीय सेना में आदिवासी रेजिमेंट बनाने का सुझाव दिया है। अपनी भावना से उन्होंने मंगलवार को भारतीय सेना के general officer commanding in chief eastern command lieutenant general Ramchandra Tiwari को अवगत कराया है। वे उनसे मुलाकात करने प्रोजेक्ट भवन मंत्रालय आए थे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि आदिवासी रेजिमेंट के गठन से देश भर के आदिवासियों को सेना में अलग पहचान भी मिलेगी। इस मौके पर लेफ्टिनेंट जनरल रामचंद्र तिवारी ने Jharkhand में भी पर्यावरण संरक्षण के दृष्टिकोण से इकोलॉजिकल टेरिटोरियल आर्मी के गठन का प्रस्ताव रखा है। इस पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि इस मामले में सेना द्वारा प्रस्ताव मिलने पर सरकार पूरा सहयोग करेगी। ज्ञातव्य है कि सेना के इकोलॉजिकल टेरिटोरियल आर्मी में भूतपूर्व सैनिक होते हैं जो पर्यावरण के लिए कार्य करते हैं। Jharkhand हाई कोर्ट में ट्रैफिक व्यवस्था पर हुई सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय व जस्टिस दीपक रोशन की खंडपीठ में रांची में लचर ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा है कि सिर्फ शपथ पत्र दाखिल करने से काम नहीं चलेगा, उसमें लिखी गई बातों को धरातल पर उतारना होगा। अदालत ने कहा है कि पूर्व में जब सरकार ने कहा कि 15 जून से 600 होमगार्ड के जवानों को ट्रैफिक व्यवस्था सुधारने के लिए लगाया जाएगा, तो अभी तक उन्हें लगाया क्यों नहीं गया? अगर उन्हें लगाया गया है तो कहां-कहां उनकी प्रतिनियुक्ति की गई है? बता दें, रांची में 900 ई रिक्शा को चलने का परमिट मिल गया है। वहीं शहर में साढ़े चार हजार ई रिक्शा कैसे चल रहे हैं, अदालत इसका भी ब्यौरा सरकार से मांगा है। अगली सुनवाई 27 जून को होगी। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि अगर अदालत सरकार के जवाब से संतुष्ट नहीं होती है तो गृह सचिव, डीजीपी और ट्रैफिक एसपी को कोर्ट में तलब किया जा सकता है। ईडी ने विष्णु अग्रवाल को जमीन खाली करने का दिया आदेश। जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने व्यवसायी विष्णु अग्रवाल को नोटिस जारी किया है। ईडी ने नोटिस के माध्यम से विष्णु अग्रवाल से कहा है कि वे नामकुम अंचल स्थित पुगड़ू मौजा की साढ़े नौ एकड़ जमीन को 10 दिनों के भीतर खाली कर दे। ईडी की उक्त जब्ती पर निर्णायक प्राधिकार की भी सहमति मिल चुकी है। अब ईडी उक्त जमीन पर कब्जा करेगी। ईडी ने 1 सितंबर 2023 को व्यवसायी विष्णु अग्रवाल की तीन बड़ी अचल संपत्तियों को जब्त की थी, जिसकी कीमत एक सौ इकसठ पॉइंट छह चार करोड़ रुपए आंकी गई थी। भूमाफिया कमलेश के खिलाफ ईडी का तीसरा समन। जमीन माफिया कमलेश कुमार उर्फ कमलेश कुमार सिंह को ईडी ने तीसरा समन जारी कर दिया है। समन के तहत उसे 28 जून को ईडी के रांची एयरपोर्ट रोड स्थित कार्यालय में उपस्थित होने को कहा गया है। उस पर आदिवासी प्रकृति की सीएनटी एक्ट की जमीन व सरकारी जमीन की अवैध तरीके से जाली कागजात पर खरीद बिक्री करने का आरोप है।
ईडी को 21 जून को उसके कांके रोड के चांदनी चौक के पास एस्टर ग्रीन अपार्टमेंट के फ्लैट नंबर 603 सी से एक करोड़ रुपए नकदी के अलावा 100 कारतूस भी मिले थे। 100 कारतूस की बरामदगी मामले में कमलेश के विरुद्ध रांची के कांके थाना में आर्म्स एक्ट के तहत प्राथमिकी भी दर्ज की गई है, जिसकी रांची पुलिस जांच कर रही है। श्री राम मंदिर के गर्भगृह से पानी टपकना भाजपा का आस्था का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार, सुप्रियो भट्टाचार्य। अयोध्या के श्री राम मंदिर के गर्भगृह से पहली ही बरसात में पानी टपकना भाजपा का आस्था का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है। यह बात हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि मंदिर के मुख्य आचार्य महंत शैलेंद्र दास जी ने देश को बताया है कि रामपथ पहली बारिश में बह गया, रेलवे स्टेशन की चारदीवारी भी गिरने लगे हैं। अभी तो यह मानसून ठीक से आया भी नहीं है, पूरा मानसून बाकी है। सोचिए क्या आगे क्या होगा। यह उस अवतार पुरुष के लिए सबक है जो खुद कहते हैं कि बायोलॉजिकल पैदा नहीं हुआ, जो यह कहते थे कि वह कहीं भी भगवान श्री राम को ले जा सकते हैं। उनकी जीत के कारण एक अर्धनिर्मित मंदिर का केवल और केवल चुनावी फायदे के लिए कर प्राण प्रतिष्ठा कर उद्घाटन कर दिया गया। उस समय भी शंकराचार्य ने इसका विरोध किया था, मगर अवतार पुरुष ने किसी की नहीं सुनी और परिणाम सामने आने लगे हैं। अब इस भाजपा के इस आस्था के भ्रष्टाचार पर बाबूलाल जी को खुद को कुछ बोलना चाहिए और अपने राष्ट्रीय नेताओं को भी उपदेश देना चाहिए। ये बातें झामुमो के महासचिव एवं प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने पार्टी ऑफिस में आयोजित एक प्रेस वार्ता के दौरान कही है। मुख्यमंत्री आज धनबाद में 400 करोड़ की देंगे सौगात। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन बुधवार को धनबाद आएंगे। सीएम दोपहर एक बजे हेलीकॉप्टर से बरहड़वा हवाई अड्डा पर उतरेंगे। वहां से वह सीधे कार्यक्रम स्थल मेगा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री बनने के बाद वह पहली बार धनबाद में किसी सरकारी समारोह में शामिल होंगे। इस मौके पर वह 400 करोड़ रुपए से अधिक योजनाओं का ऑनलाइन शिलान्यास व उद्घाटन करेंगे। साथ ही लाभुकों के बीच करोड़ों रुपए की परिसंपत्तियों का वितरण भी करेंगे। कुछ लोगों के बीच नियुक्ति पत्र भी बांटेंगे। दिन के तीन बजे सीएम रांची लौट जाएंगे। इस दौरान को लेकर जिला प्रशासन ने तैयारी पूरी कर ली है। शहर के ट्रैफिक रूट में भी बदलाव किया गया है। पिछड़ा वर्ग को परीक्षा में पाँच वर्ष छूट की अनुशंसा। सीएम चंपाई सोरेन को राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने जेपीएससी और जेएसएससी की ओर से आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं में अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों की अधिकतम उम्र सीमा में छूट दो वर्ष से बढ़ाकर पाँच वर्ष करने की अनुशंसा की है। आयोग ने इसके लिए नियमावली में आवश्यक संशोधन करने की भी अनुशंसा भेजी है। आयोग के अध्यक्ष योगेंद्र प्रसाद ने मंगलवार को मुख्यमंत्री को प्रेषित पत्र में कहा है कि जेएसएससी और जेपीएससी की परीक्षाओं में अत्यंत पिछड़ा और पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में अधिकतम दो वर्ष की छूट दी जाती है।
जबकि यूपी, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान में पाँच वर्ष की छूट है। यह भी लिखा है कि पिछड़ा वर्ग आयोग की इसी साल हुई बैठक में उम्र सीमा में पाँच वर्ष छूट देने की अनुशंसा आयोग ने 27 फरवरी को कार्मिक प्रशासनिक सुधार और राजभाषा विभाग को दी थी, लेकिन अभी तक इस दिशा में सूचना अप्राप्त है। रांची के रातू थाना के सब इंस्पेक्टर पैंतीस हजार घूस लेते गिरफ्तार। भ्रष्ट अधिकारियों और कर्मचारियों के खिलाफ एंटी करप्शन ब्यूरो एसीबी की कार्रवाई लगातार जारी है। इसी क्रम में मंगलवार को एसीबी की रांची ब्रांच की टीम ने रातू थाना के सब इंस्पेक्टर को घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। एसीबी की टीम ने सब इंस्पेक्टर सत्येंद्र सिंह को पैंतीस हजार रुपये घूस लेते गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि सत्येंद्र सिंह ने केस डायरी मैनेज करने के नाम पर घूस की मांग की थी। हालांकि वादी घूस देने को तैयार नहीं था, जिसके बाद उसने इसकी शिकायत एसीबी से की है। एसीबी ने पूरे मामले का सत्यापन कराया है। लातेहार में ग्रीन कार्ड व आधार कार्ड सीडिंग के लिए आज शिविर। लातेहार जिले के सभी पंचायतों में ग्रीन कार्ड इश्यू करने और आधार कार्ड सीडिंग करने को लेकर 24 जून से शिविर का आयोजन किया जा रहा है, जो 10 जुलाई तक चलेगा। इसी क्रम में 26 जून को लातेहार प्रखंड के धनकारा व सीसी, चंदवा के कामता व सेरक, हेरहंज के चिरू व तासू, मनिका के नामुदाग, बरवाडी के खुरा व बरवाडी, बालूमाथ के मासियातू व रजवार और महुआ डांड प्रखंड के ओरसा पंचायत में शिविर लगेगा। जिला आपूर्ति पदाधिकारी रसीम लकड़ा ने सभी से इस शिविर में भाग लेने की अपील की है। धन्यवाद।